आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि नियोजित शिक्षकों को समान काम के बदले समान वेतन के नाम पर शिक्षक संघों ने लूटे करोड़ों रुपए। जी हां, आपको बता दें ये खबर आज की है कि जिला मुख्यालय में सोमवार को नियोजित प्रारंभिक शिक्षकों की भीड़ लगी रही। वही तीन अलग अलग संघों का कार्यक्रम हुआ। बटे हुए संघ के शिक्षकों ने मंच से सरकार के खिलाफ हुंकार भरी। सबसे बड़ी अपडेट कि शिक्षकों से कमर कसने को कहा गया और कहा कि आप तैयार रहे, हमें लड़ना है अपने हक के लिए, साथ ही अपने भविष्य के लिए। पर सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पर आपको दे दे कि उनकी एकता की हवा तब निकलने लगी जब अपने कार्यक्रम में एक संघ से दूसरे संघ की लानत मलामत करने लगे। वाटसन स्कूल में हुए कार्यक्रम में दूसरे संघ पर आरोप लगाया गया कि निजी खाते में पैसा लेकर दूसरे संघ के नेता दिल्ली में घर खरीद रहे हैं। तो टाउन हॉल में हुए कार्यक्रम में लोगों ने कहा कि जो शिक्षक ही नहीं है वो शिक्षक नेता कैसा। किसी ने यह भी कहा कि शिक्षकों के पैसा से शिक्षक नेता हवाई यात्रा करते हुए पटना से दिल्ली पहुंचे। तो किसी ने कहा कि नेताओं ने हाईकोर्ट और सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई के दौरान सोशल मीडिया पर फर्जी पोस्ट लगाकर शिक्षकों के शोषण किया। किसी ने कहा कि दूसरे संघ ने न्यायालय में अधिवक्ताओं के साथ जमकर फर्जी फोटो शेयर किया। पूरे भाषण में बस दूसरे की निंदा की गई। वहीं सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पे आपको दे दें कि एक दूसरे पर इस तरह प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष आरोप लगाए गए कि शिक्षकों का उत्साह ही कम होता दिखा। बाद में कुछ शिक्षकों ने कहा कि हम सुनने आए थे कि नेता हमें समान काम के बदले समान वेतन मामले पर कुछ बताएंगे, पर वो अपनी बड़ाई और संघर्ष की कहानी में लगे रहे। सभी संघों ने इस तरह के रवैये से शिक्षकों में काफ़ी निराशा हुई। कई शिक्षकों ने कहा कि कहीं हमारा चंदा का पैसा जो बचा हुआ है वो भी न लुट जाए। दूसरी खबर की बात करें तो शिक्षक संघर्ष दिवस समारोह में बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रदीप कुमार पप्पू ने कहा कि सर्वोच्च न्यायालय में शिक्षकों की जीत सुनिश्चित है। जिला अध्यक्ष संजीव कुमार कामत की अध्यक्षता में हुई इस सम्मेलन में उन्होंने कहा कि समान काम के बदले समान वेतन के विरोध में बिहार सरकार ने हमेशा बाधाएं उत्पन्न की है, लेकिन यह संगठन सदैव संघर्ष किया है। बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर भारती मेहता ने कहा कि शिक्षकों का स्थान सबसे ऊंचा है, राष्ट्र के निर्माण में इनकी भूमिकाएं सबसे महत्वपूर्ण है। उन्होंने शिक्षकों को अपने पेशा के प्रति प्रतिबद्ध होने का आग्रह किया। और वहीं समान काम के बदले समान वेतन शिक्षकों का हक है। जैसे कि आप सबको जानकारी होगा कि समान काम समान वेतन मामले पर सर्वोच्च न्यायालय का फैसला माना जा रहा है कि जनवरी के दूसरे सप्ताह तक आ जाएगी। ऐसे में बिहार के सभी नियोजित शिक्षकों के लिए कहा जा सकता है कि एक अच्छी खबर है। अब उनकी इंतजार जो है बहुत ही जल्द समाप्त होने जा रही है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि लगातार जो है शिक्षकों के चंदे से शिक्षक नेता खरीदते हैं फ्लाइट। आरोप प्रत्यारोप जो है एक शिक्षक संगठन दूसरे शिक्षक संगठन पे लगा रहे हैं। फाइनली ये खबर जो है मधुबनी जिला का है। सोमवार को मधुबनी में तीन शिक्षक संघ ने किया अलग अलग कार्यक्रम, एक दूसरे को खूब कोसा, कहा करेंगे।